Hello friends, welcome back. तो आज की हमारी जो वीडियो रहेगी वो रहेगी वायसरॉय of india पे। इस वीडियो में दोस्तों जो वायसरॉय से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट होंगे वो हम इसमें डिस्कस करेंगे। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर करें। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की वीडियो को। तो आज का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, under which act governor general of India were called viceroy of India. तो कौन से एक्ट के तहत दोस्तों जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे उनको वायसरॉय of india जो है वो बोला गया। पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए रहेगा दोस्तों आपका, that is government of India act 1858। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो 1858 था इसके तहत जितने भी गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे उनको दोस्तों वायसरॉय of india जो है वो बोला जाता था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन है दोस्तों हमारे पास, who was the first viceroy of India. तो भारत के पहले वायसरॉय कौन थे? तो इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों option number B, that is Lord Canning. तो लॉर्ड कैनिंग जो है भारत के पहले जो है वायसरॉय बने और इनका अगर मैं टाइम पीरियड की बात करूं that is 1856 से लेके ये 1862 तक रहते हैं। ठीक है, अगर वॉइस अगर लॉर्ड कैनिंग की मैं बात करूं दोस्तों, लॉर्ड कैनिंग जो थे ये हमारे लास्ट गवर्नर जनरल भी थे और इन्हीं के टाइम पे जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 पास होता है और ये फर्स्ट वायसरॉय of india भी जो है बनते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड रहेगा दोस्तों, who abolished the doctrine of lapse which was introduced by Lord Dalhousie. तो लॉर्ड डलहौजी के द्वारा जो है डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जो था इंट्रोड्यूस किया गया था, तो उसको पूछा गया कि किसके द्वारा अबॉलिश जो है वो किया गया। तो राइट आंसर रहेगा option number C, that is Lord Canning. तो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जो है ये भी लॉर्ड कैनिंग के द्वारा जो है अबॉलिश किया गया था, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ रहेगा दोस्तों हमारे पास, who was the viceroy of India at the time of Indigo revolt. तो दोस्तों पूछा गया है कि इंडिगो रिवॉल्ट के टाइम पे हमारे इंडिया, इंडिया में कौन से वायसरॉय थे। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर रहता है ऑप्शन नंबर डी ही रहेगा, लॉर्ड कैनिंग ही रहेगा, क्योंकि इंडिगो रिवॉल्ट का अगर मैं टाइम पीरियड की बात करूं तो ये हमारा रहता है 1859 टू 60 के बीच में ये रिवॉल्ट जो है ये होता है। अब ये रिवॉल्ट था क्या बेसिकली, देखो उस टाइम पे क्या था, उस टाइम पे जो इंडिगो की वर्ल्ड वाइड जो थी डिमांड बहुत ज़्यादा थी और हमारे बंगाल में जितने भी बंगाल में जितने भी फार्मर्स थे, पीजेंट फार्मर्स, उनको फोर्स किया जाता था कि आप इंडिगो की जो है खेती करो, कल्टीवेशन करो, जिसके कारण ये जो इंडिगो रिवॉल्ट था ये वहाँ पे होना स्टार्ट हो गया। तो ये आपको याद रखना है 5960 में ये रिवॉल्ट होता है और लॉर्ड कैनिंग उस टाइम पे क्या थे, वायसरॉय थे। बस आपको इतना याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन फिफ्थ रहेगा दोस्तों हमारे पास, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who was the only viceroy to be assassinated in India. तो कौन से एकमात्र ऐसे वायसरॉय थे जिनको भारत में ही जो है मार दिया गया था, असैसिनेट कर दिया गया था। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी आपका लॉर्ड मायो। ठीक है, तो लॉर्ड मायो जो थे इनको असैसिनेट कर दिया गया था दोस्तों भारत में। भारत में कहाँ पे किया था, अंडमान में किया गया था, पोर्ट ब्लेयर में। मैं आपको लिख बता देता हूँ यहाँ पे, पोर्ट ब्लेयर में इनको असैसिनेट जो था ये किया गया था और ये असैसिनेट जो किया गया था दोस्तों ये किया गया था शेर अली के द्वारा। ठीक है, शेर अली के द्वारा इनको असैसिनेट जो है ये किया गया था, ये आपको याद रखना है। लॉर्ड मायो ने दोस्तों और भी बहुत सारे काम जो हैं किए हैं जो आपको याद रखना है, जैसे कि मैं आपको बता दूं इन्होंने एस्टैब्लिश करवाया था स्टैटिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ठीक है। पूछा जा सकता है कि स्टैटिकल सर्वे ऑफ इंडिया किसके द्वारा जो है एस्टैब्लिश करवाया गया था, तो स्टैटिकल मैं लिख देता हूँ S T A T statistical survey of India, ठीक है, सर्वे ऑफ इंडिया इनके द्वारा एस्टेब्लिश करवाया गया था। दूसरा दोस्तों इन्होंने स्टेट रेलवे, ठीक है, स्टेट रेलवे की इंट्रोडक्शन भी इन्हीं के द्वारा करवाई गई थी, स्टेट रेलवे। और एक चीज़ और इन्होंने एस्टेब्लिशमेंट करवाई थी, वो करवाई थी डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर और कॉमर्स की, ठीक है, एग्रीकल्चर और कॉमर्स की जो डिपार्टमेंट की जो स्थापना थी, एस्टेब्लिशमेंट थी, वो भी लॉर्ड मायो के द्वारा ही करवाई गई थी, ठीक है दोस्तों। और लॉर्ड मायो का आपको याद रखना है कि इनको 1872 में जो है असैसिनेट किया गया था, अंडमान के पोर्ट ब्लेयर में असैसिनेट किया गया था, ठीक है दोस्तों, याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स रहेगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who was the viceroy when the first census held in India 1872, ठीक है। तो 1872 में जब पहला हमारा सेंसस होता है उस टाइम पे कौन से वाइसरॉय थे, तो उसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों लॉर्ड मायो, ठीक है। Lord Mayo that is in 1872 first census जो हुआ था उसमें लॉर्ड मायो जो थे वाइसरॉय थे। और इस सेंसस को दोस्तों इनकम्प्लीट सेंसस जो है ये बोला जाता है। अगर पूछा जाए कि पहला कंप्लीट सेंसस के टाइम पे कौन वाइसरॉय थे तो वो लॉर्ड रिपन उसका आंसर होगा, ठीक है दोस्तों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who introduce the vernacular press act 1878। तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट 1878 जो है किसके द्वारा जो है इंट्रोड्यूस किया गया था, तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों option number B that is Lord Lytton. तो लॉर्ड लिटन के द्वारा जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट 1878 पास किया गया था, आपको याद रखना है। इसके साथ साथ दोस्तों आपको एक चीज और याद रखनी है कि इनके द्वारा एक arms act, right, arms act जो है वो भी पास किया गया था, आर्म्स एक्ट 1878, जिसके तहत क्या होता है, जिसके तहत जो है ये दोस्तों प्रोहिबिट करते हैं इंडियंस को कि वो किसी भी तरह का जो वेपन है अपने साथ कैरी नहीं कर सकते विदाउट लाइसेंस, राइट, किसी भी तरह का वेपन कैरी नहीं कर सकते विदाउट लाइसेंस, ये आपको याद रखना है। तो ये भी एक्ट जो है ये लॉर्ड लिटन के द्वारा ही पास किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट देख लो, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who repealed the vernacular press act. देखो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट स्टार्ट किया गया लॉर्ड लिटन के द्वारा, ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया 1878 में। उसके बाद दोस्तों वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को रिपील भी किया गया और ये रिपील की होता है 1882 में। और किसके द्वारा रिपील किया जाता है, ये किया जाता है option number C that is Lord Ripon के द्वारा, ठीक है। तो आपको याद रखना है लॉर्ड रिपन के द्वारा जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को रिपील किया जाता है 1882 में, इंपॉर्टेंट है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है दोस्तों, जैसे कि हमने पहले क्वेश्चन एक डिस्कस किया था इसी तरह से, तो उसमें लिखा गया था फर्स्ट सेंसस। अब इसमें क्या लिखा गया कि कौन से वाइसरॉय हैं जो complete census, first complete census जब हुआ था उस टाइम पे कौन वाइसरॉय थे, ठीक है। तो फर्स्ट कंप्लीट सेंसस के टाइम पे उस टाइम पे वाइसरॉय कौन थे, तो उस टाइम पे जो वाइसरॉय थे दोस्तों वो रहेंगे आपके लॉर्ड रिपन, ये आपको याद रखना ऑप्शन नंबर ए। इनका टाइम पीरियड जो था दैट इज फ्रॉम 1880 से लेके 1884 तक, ठीक है दोस्तों। तो इन्हीं के टाइम के बीच में जो है फर्स्ट कंप्लीट सेंसस जो है वो होता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर टेन रहेगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Who was the viceroy at the time of appointment of Hunter Commission for Educational Reforms? देखो ध्यान से पढ़ना है क्या लिखा है, Hunter Commission for Educational Reforms. ठीक है, जब जब हंटर कमीशन को अपॉइंट किया गया था एजुकेशन रिफॉर्म्स के लिए, उस टाइम पे कौन वाइसरॉय थे? तो पहले तो ये पता होना चाहिए कि हंटर कमीशन जो एजुकेशन रिफॉर्म्स के लिए हमने अपॉइंट हुई है, ये हुई कब थी? तो ये हुई थी है दोस्तों 1882 में। तो पूछा गया कि उस टाइम पे वाइसरॉय कौन थे, तो उस टाइम पे जो वाइसरॉय थे वो कौन थे दोस्तों? लॉर्ड रिपन थे। ठीक है, लॉर्ड रिपन थे उस टाइम पे वाइसरॉय। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 11 है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Who is the viceroy of India during Quit India movement? तो क्विट इंडिया मूवमेंट जब हुई थी उस टाइम पे वाइसरॉय of india कौन थे? मतलब भारत छोड़ो आंदोलन जब हुआ था तो वाइसरॉय कौन था? तो राइट आंसर रहेगा option number B, that is Lord Linlithgow, right. Lord Linlithgow जो थे उस टाइम पे वाइसरॉय। क्विट इंडिया मूवमेंट जो होती है दोस्तों ये हमारी होती है दोस्तों 1942 में, ये आपको याद रखना है। और लॉर्ड लिनलिथगो का जो टाइम पीरियड होता है 1936 से लेकर 1943, और ये हमारे आपको की वो याद रखनी है, ये हमारे लॉन्गेस्ट सर्विंग जो वाइसरॉय ये भी थे। ठीक है, लॉन्गेस्ट सर्विंग वाइसरॉय के बारे में पूछा जाए तो कौन थे वो? लॉर्ड लिनलिथगो। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व रहेगा दोस्तों हमारे पास, Who is known as Akbar of British India? तो अकबर ऑफ ब्रिटिश इंडिया के नाम से किन्हें जाना जाता है? राइट आंसर होगा option number A, that is Lord Wellesley. Lord Wellesley को दोस्तों अकबर ऑफ ब्रिटिश इंडिया के नाम से जाना जाता है, आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है पेपर पॉइंट व्यू से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, Who gave Gandhi ji title of Kesari Hind? तो केसरी हिंद का टाइटल जो है गांधी जी को किनके द्वारा दिया गया? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों option number D, Lord Hardinge. Lord Hardinge two, जिनका टाइम पीरियड दोस्तों 1910 से लेके 1916, ये इनका टाइम पीरियड था। तो इन्हीं के द्वारा जो है गांधी जी को एक टाइटल दिया गया था, that is Kesari Hind का टाइटल, ये आपको याद रखना है। दूसरी चीज दोस्तों, इन्हीं के टाइम पे आपको याद रखना है जो वर्ल्ड वार फर्स्ट होती है, वर्ल्ड वार फर्स्ट होती है उसी इन्हीं के टाइम पे जो है वर्ल्ड वार फर्स्ट भी होती है, that is in 1914 to 1919 world war first का टाइम था। तो इन्हीं के टाइम पे जो है वर्ल्ड वार फर्स्ट जो है वो स्टार्ट होती है। अब इनके टाइम पे आपको एक चीज़ और याद रखनी है दोस्तों कि ब्रिटेन के एक राजा होते हैं जिनका नाम होता है जॉर्ज फाइव। अब वो क्या करते हैं, वो बोलते हैं कि उनको अब ब्रिटिश इंडिया की जो कैपिटल है वो मूव करनी है कलकत्ता टू दिल्ली, ये आपको याद रखना है 1911 में। तो 1911 में उस टाइम पे जो हमारे वाइसरॉय होते हैं लॉर्ड हार्डिंगे ही होते हैं, तो वो फाइनली जो है वो ट्रांसफ़र जो है वो कर देते हैं कैपिटल को फ्रॉम कलकत्ता टू दिल्ली। और जो 1912 में 1912 में उनके कंस्ट्रक्शन का काम जो है वो लग जाता है और फाइनली जो है 1931 में जो है न्यू कैपिटल जो है दिल्ली उसको डेडिकेट कर दिया जाता है। तो ये आपको याद रखना है कि 1911 में ही जो है जॉर्ज फिफ्थ जो थे ब्रिटेन के, उनके द्वारा ये बोला गया था कि वो कैपिटल जो है कलकत्ता टू दिल्ली जो है वो मूव कर दी जाएगी और ट्रांसफर ऑफ कैपिटल जो है लॉर्ड हार्डिंगे के द्वारा कर दिया गया था। और 1931 में जो है फाइनली जो है न्यू कैपिटल जो है दिल्ली की उसको डेडिकेट कर दिया जाता है। तो आपको याद रखना है लॉर्ड हार्डिंग के बारे में केसरी हिंद का टाइटल जो है गांधी जी को इन्हीं नहीं दिया था। चलो स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 14 है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who was the viceroy of India at the time of formation of INC। तो आईएनसी जब इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना होती है तो उस टाइम पे कौन वाइसरॉय होते हैं? तो पहले तो आईएनसी की स्थापना होती कब है, दैट इज इन 1885 में होती है, राइट। एओ हुमे इसकी जो है फॉर्मेशन करते हैं। तो उस टाइम पे जो वाइसरॉय होते हैं उनका नाम याद रखना है, option number A that is Lord Dufferin. तो लॉर्ड डफरिन के टाइम पे जो है इन ये जो फॉर्मेशन होती है आईएनसी की वो होती है। 1885 में फॉर्मेशन हुई, ठीक है। और इसका जो फर्स्ट सेशन होता है वो भी आपको याद रखना है, that is Gokul Das Tejpal college में होती है, तेजपाल संस्कृत कॉलेज में होती है। और प्रेसिडेंटशिप जो होती है वो हमारे डब्ल्यू सी बैनर्जी के पास होती है, है ना। और टोटल नंबर ऑफ 72 जो डेलीगेट्स हैं, 72 डेलीगेट्स इस फर्स्ट सेशन को जो है अटेंड करते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 है दोस्तों, the governor general who organise police force in India. अब देखो ये गवर्नर जनरल का क्वेश्चन पूछा गया है कि जो गवर्नर जनरल जिन्होंने पुलिस फोर्स को ऑर्गेनाइज करवाया गया था भारत में, उनका नाम। तो उनका नाम जो होगा दोस्तों दैट इज लॉर्ड कॉर्नवालिस, ये आपको याद रखना है, जिनका टाइम पीरियड रहता है 1786 से लेके 1793, ठीक है। अब होता क्या है दोस्तों कि 1774 में जब बैरन हेस्टिंग आते हैं, 1774 की बात कर रहा हूं मैं, 1774 में क्या होता है कि बैरन हेस्टिंग जो है वो फौजदार इंस्टीट्यूशंस को रिस्टोर करवाते हैं, ठीक है। 1775 में क्या होता है, 1775 में जो फौजदार थानास होते हैं उनको इस्टेब्लिश करवाया जाता है। बट 1791 में जब लॉर्ड कॉर्नवालिस होते हैं उस टाइम पे वो क्या करते हैं, एक प्रॉपर एक रेगुलर पुलिस फोर्स जो है उसको ऑर्गेनाइज करते हैं ताकि वो लॉ और ऑर्डर को मेंटेन कर सके, ठीक है दोस्तों। तो 1791 में आपको याद रखना है कि पुलिस फोर्स को जो है ऑर्गेनाइज करवाया जाता है लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा ताकि वो लॉज और ऑर्डर जो है उनको मेंटेन किया जा सके, ठीक है दोस्तों, याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 आता है हमारे पास, at the time of first round table conference who was the viceroy of India. First round table conference के टाइम पे दोस्तों वाइसरॉय कौन थे भारत में? राइट आंसर होगा option number B that is Lord Irwin. Lord Irwin 1926 से लेके 1931 तक हमारे क्या थे, वाइसरॉय थे। और फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो होती है वो 1930 में होती है, ये आपको याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 रहेगा दोस्तों हमारे पास, who was the first governor general of free India. तो फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन थे दोस्तों फ्री इंडिया के, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option number B that is Lord Mountbatten. तो लॉर्ड माउंटबेटन जब इंडिया आज़ाद होता है हमारा 1947 में, उसके बाद जो आते हैं हमारे free governor general of free India आते हैं, तो लॉर्ड माउंटबेटन जो है ये first governor general of free India जो है ये बनते हैं। इनका टाइम पीरियड रहता है 1947 से लेके 48, इन फ्री इंडिया की बात कर रहा हूँ, ठीक है। फ्री इंडिया में 1947 से लेके 48 का इनका टाइम पीरियड रहता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 18 है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who was the last and only Indian governor general of free India. देखो लास्ट पूछा गया है और एकमात्र गवर्नर जनरल फ्री इंडिया के, तो कौन थे वो? तो उनका नाम था दोस्तों option number A, that is C Rajagopalachari. C Rajagopalachari एकमात्र जो थे हमारे जो गवर्नर जनरल थे दोस्तों, इंडियन गवर्नर जनरल थे, और लास्ट जो थे गवर्नर जनरल थे फ्री इंडिया के। इनका टाइम पीरियड जो रहता है that is from June 1948 से लेके रहता है जैन 25 1950, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, important question, who was the viceroy when home rule movement was launch. उस टाइम पे कौन वाइसरॉय थे जब होम रूल मूवमेंट जो थी उसको लॉन्च किया गया था? तो होम रूल मूवमेंट की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो इसको जो है किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? इसको किया गया था दोस्तों हमारा बाल गंगाधर तिलक और साथ में एनी बेसेंट, एनी बेसेंट, इन दोनों को द्वारा जो है ये होम रूल मूवमेंट जो है इसको लॉन्च किया गया था दोस्तों। और उस टाइम पे जो वाइसरॉय थे वो कौन थे? तो उस टाइम पे वाइसरॉय थे हमारे पास लॉर्ड चेम्सफोर्ड, ये आपको याद रखना है। 1916, 1916 में होम रूल मूवमेंट जो थी ये लॉन्च हुई थी और जो उस टाइम पे वाइसरॉय थे कौन थे? लॉर्ड चेम्सफोर्ड। ठीक है दोस्तों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 रहता है हमारे पास, who was the viceroy at the time of second round table conference. जब सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होती है दोस्तों तो उस टाइम पे कौन वाइसरॉय होते हैं? तो राइट आंसर रहेगा आपका option number B, Lord Willingdon. तो लॉर्ड विलिंगटन जो है दोस्तों उस टाइम पे वाइसरॉय रहते हैं, ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 रहता है दोस्तों हमारे पास, who called Congress as a microscopic minority. तो कांग्रेस को माइक्रोस्कोपिक जो माइनॉरिटी है किसके द्वारा दोस्तों बोला गया? उसका राइट आंसर रहेगा option number A, that is Lord Dufferin. तो लॉर्ड डफरिन के द्वारा जो है कांग्रेस को एज ए माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी जो है ये बोला गया है, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकंड रहेगा दोस्तों, who was the viceroy of India when the government of India act 1935 was passed. तो आपसे पूछा गया कि उस टाइम पे कौन वाइसरॉय थे भारत के जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो 1935 है दोस्तों उसको पास किया गया था। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर बी रहेगा, दैट इज लॉर्ड विलिंगटन. तो लॉर्ड विलिंगटन जो थे वो उस टाइम पे क्या थे, वाइसरॉय थे। इंपॉर्टेंट है दोस्तों पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which viceroy pass the famous Indian coinage and paper currency act. तो कौन से वाइसरॉय के द्वारा दोस्तों फेमस इंडियन कॉइनेज और पेपर करेंसी एक्ट जो था ये पास किया गया था। ये एक्ट पास हुआ था दोस्तों 1899 में, आपको याद रखना है। और उस टाइम पे जो वाइसरॉय रहते हैं हमारे पास वो रहते हैं दोस्तों option number A, that is Lord Curzon. तो लॉर्ड कर्जन का जो दोस्तों टाइम पीरियड होता है ये आपको याद रखना है, ये रहता है 1899 से लेके 1905। तो इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 24 रहेगा, इंपॉर्टेंट भी है। Who was the viceroy of India when civil disobedient movement was launched? तो सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट 1930 में लॉन्च हुई थी। तो उस टाइम पे वाइसरॉय पूछा गया कि कौन थे उस टाइम पे वाइसरॉय, तो इसका राइट आंसर होगा option number C, that is Lord Irwin. तो लॉर्ड इरविन क्या थे उस टाइम पे वाइसरॉय थे, जिस टाइम पे सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट को दोस्तों लॉन्च किया गया था। इनके टाइम पीरियड की बात करूं 1926 से लेके 1931 इनका टाइम पीरियड है दोस्तों। और इन्हीं के टाइम पे जो है सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट लॉन्च की गई और उसके बाद पूर्ण स्वराज डिक्लेरेशन दैट इज 1929 उसको हुआ, वो भी इसी टाइम पे हुआ था। नेहरू रिपोर्ट जो आती है हमारी 1928 वो भी इन्हीं के टाइम पे ही जो है होती है, ठीक है। First, first round table conference हो गया, दांडी मार्च हो गया, है ना। उसके बाद हमारा Gandhi Irwin pact, Gandhi Irwin pact भी 1931 में होता है, तो वो भी जो है लॉर्ड इरविन के टाइम पे ही होता है, ये आपको याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है, इंपॉर्टेंट है। When Jallianwala massacre happen who was the viceroy of India? तो ठीक है, कौन थे उस टाइम पे वाइसरॉय ऑफ भारत के जब जलियांवाला जो मास्केर है वो हैपन होता है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों आपके पास Lord Chelmsford, option number C. तो लॉर्ड शेल्म्सफोर्ड के टाइम पे जो है जलियांवाला मास्केर होता है और इसका जो टाइम रहता है वो रहता है 1919 में, ये आपको याद रखना है। और लॉर्ड शेल्म्सफोर्ड जो थे उस टाइम पे क्या थे, वाइसरॉय थे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Who was the Viceroy of India at the time of assassination of two British official by Chapekar brothers? देखो अब इस क्वेश्चन में बोला गया है कि उस टाइम पे कौन वाइसरॉय थे भारत में जब जो है चपेका ब्रदर्स ने दो ब्रिटिश ऑफिशियल को जो है असैसिनेट कर दिया था, ठीक है। अब दो, दो ब्रिटिश ऑफिशियल कौन से थे, एक थे डब्ल्यू सी रैंड, ठीक है, और दूसरे जो आते हैं उनके ल्यूटिनेंट, मिलिट्री ल्यूटिनेंट जिनका नाम होता है एमरेस्ट, ठीक है। तो ये इन दोनों को जो है असैसिनेट कर दिया जाता है चपेका ब्रदर्स के द्वारा। अब चपेका ब्रदर्स के नाम जैसे कि मैं आपको बता दूं, दामोदर, दामोदर चपेका, बालकृष्ण चपेका, बालकृष्ण चपेका और तीसरे जो आते हैं वो होते हैं वासुदेव, वासुदेव चपेका, ठीक है। ये तीन ब्रदर्स होते हैं और इन तीनों के द्वारा जो है ये दो ऑफिशियल्स जो हैं डब्ल्यू सी रैंड और एमरेस्ट, इन दोनों को जो है असैसिनेट किया जाता है। और उस टाइम पे जो वाइसराय रहते हैं वो रहते हैं आपके लॉर्ड इल्गिन, लॉर्ड इल्गिन टू जो है उस टाइम पे वाइसराय रहते हैं। और ये लॉर्ड इल्गिन टू वाइसराय का टाइम पीरियड रहता है 1894 से लेके 1899 का, ये आपको याद रखना है। और ये जो हमारा चपेका ब्रदर जो असैसिनेट करते हैं ये रहता है हमारा 1897 में, ये आपको याद रखना है इसका टाइम पीरियड। अब ये क्या था, चपेका ब्रदर क्यों करते हैं, ये हमने दोस्तों modern history की वीडियो जो है वो बनाई है, उसमें हमने अच्छे से एक्सप्लेन किया। अभी मैं इसको अगर एक्सप्लेन करूंगा तो ये बहुत लंबा जो है वो टाइम कवर कर जाएगी। तो मैंने ऑलरेडी जो है modern history की वीडियोज़ बनाई हैं जिसमें मैंने काफ़ी एक्सप्लेन किया, साढ़े छः पौने सात घंटे की वो वीडियो है, तो उसको आप देख सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर 27 रहेगा, during the partition of Bengal who was the viceroy of India. तो पार्टीशन ऑफ बंगाल जो कि 1905 में होता है, ये पूछा गया कि जब बंगाल का विभाजन होता है, बंगाल की पार्टीशन होती है, तो उस टाइम पे जो मतलब हमारे पास वाइसरॉय होते हैं वो कौन होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर रहता है ऑप्शन नंबर डी रहेगा, that is Lord Minto two. तो लॉर्ड मिंटो टू जो होते हैं उस टाइम पे जो हमारे वाइसरॉय होते हैं, ये आपको याद रखना है 1905 से लेके 1910 तक का इनका टाइम पीरियड है, इंपॉर्टेंट है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 28 है हमारे पास, who was the viceroy when widow remarriage was introduced. तो विडो री मैरिज की अगर मैं बात करूं, विडो री मैरिज एक्ट की अगर मैं बात करूं, तो ये 1856 में जो है इंट्रोड्यूस होता है। तो उस टाइम पे जो वाइसरॉय रहते हैं वो रहते हैं हमारे पास लॉर्ड कैनिंग। तो लॉर्ड कैनिंग जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि 1856 में इनका टाइम पीरियड स्टार्ट हो जाता है और 1862 तक जो है इनका टाइम पीरियड रहता है। तो मतलब अगर बोला जाए तो जो हमारे विडो री मैरिज एक्ट था वो लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे ही इंट्रोड्यूस्ड हुआ था। और मैंने आपको ये भी बता दिया था कि जो लॉर्ड कैनिंग है ये हमारे last governor general of India भी थे और फर्स्ट वाइसरॉय of india भी थे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 29 है दोस्तों, who was the governor general of India at the time of revolt of 1857। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई तो उस टाइम पे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन थे। ठीक है दोस्तों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, Cripps mission came to India during the term of which viceroy. तो क्रिप्स मिशन पहले तो पता होना चाहिए कि क्रिप्स मिशन जो है भारत आया कब, तो 1942 में जो है क्रिप्स मिशन भारत में आता है। तो उस टाइम पे जो हमारे पास वाइसरॉय रहते हैं वो रहते हैं option number B, that is Lord Linlithgow. तो लॉर्ड लिनलिथगो जिसको मैंने आपको पहले बताया कि लॉन्गेस्ट टर्म जो रहता है इनका वाइसरॉय का रहता है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। और 1942 में क्रिप्स मिशन जो होता है वो भी इन्हीं के टाइम पे दोस्तों आता है। Quit India movement, Cripps mission है ना, और एक चीज़ जो, जो सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा फॉरवर्ड ब्लॉक की जो स्थापना की गई थी वो भी इन्हीं के टाइम पे ही दोस्तों की गई थी। तो ये भी आपको याद रखना, 1939 में वो फॉरवर्ड ब्लॉक की जो स्थापना थी सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा वो की गई थी। और लॉर्ड लिनलिथगो उस टाइम पे भारत में क्या थे, वाइसरॉय थे। तो इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। चलो ये थी दोस्तों आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों में भी शेयर करें। फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए तो सब्सक्राइब भी जरूर करें। Thank you friends, thanks for watching and have a nice day.